नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं आज का आधुनिक समय, जिस समय विश्व डेमोक्रेसी पर आता है, जिस समय विश्व रिलीजन से हटता है। खासतौर से कम्युनिस्टों का एक कॉन्सेप्ट है, वो रिलीजन पर विश्व बिल्कुल विश्वास नहीं करते और रिलीजन के ऊपर धर्म तो भारत की सदैव से परंपरा रही है। भारत तो religion is the subordinate to the dharma, ऐसा हम मानकर चलते हैं कि हमारे यहाँ पूजा पाठ सेकेंडरी है और धर्म प्रथम है। उस धर्म के, जिस धर्म के हम बात करते हैं उसके अपने गुण हैं, वो वे ऑफ लाइफ है। वो वे ऑफ लाइफ संसार की प्रत्येक चीज़ को हमारे साथ कनेक्ट करती है, प्रत्येक व्यक्ति को हमारे साथ कनेक्ट करती है और यही भारत का धर्म है। राजा के अनुसार उसका धर्म कुछ और है, मतलब उसके अपने नियम हैं, उसके अपने कर्तव्य हैं। और ऐसे ही भारत में हम ये कहते हैं कि सूर्य का धर्म, चंद्रमा का धर्म, पृथ्वी का धर्म, नदी का धर्म, फल का धर्म, फूल का धर्म, पेड़ का धर्म, पौधे का धर्म, व्यक्ति का धर्म, पति का धर्म, पत्नी का धर्म, ससुर का धर्म, सास का धर्म, माँ का धर्म, पिता का धर्म और पुत्र का धर्म और सभी रिलेशंस, अड़ोसी पड़ोसी रिश्तेदार, सबके, हम सबके धर्मों की बात करते हैं। कोई अगर किसी का बटुआ लेकर भागे और दूसरा व्यक्ति उसको उस बटुए को छीन कर वापस लाए और व्यक्ति को पकड़ ले, तो सामने वाला अगर उसको थैंक यू कहता है तो हमारे यहाँ ये परंपरा है, नहीं नहीं ये तो मेरा धर्म था, और अभी तो उसमें ये भी कहा जाता है ये तो मेरा कर्तव्य था। अब ये जो जनता के लिए है वो कर्तव्य ही उसका धर्म है। राजा के लिए सुरक्षा उसका धर्म है, राजा के लिए धन का संग्रह उसका धर्म है, राजा के लिए व्यवस्था उसका धर्म है। ऐसे ही राजा का धर्म, प्रजा का धर्म। और ये ये जो वे ऑफ लाइफ है जो दुनिया में व्यक्ति को मोक्ष की तरफ ले जाएगा, मोक्ष प्राप्त करना जिसका उद्देश्य है, उसको ही हम धर्म कहते हैं। और ये धर्म ही भारत में प्रिवेल करता है। रिलीजन है, रिलीजन की पूरी स्वतंत्रता है, जो जिसको चाहे उसकी उसको मान्यता दे, जिसको चाहे उसको पूजे, जिसकी चाहे उसकी आराधना करे, जिसको चाहे जो करे। लेकिन रिलीजन धर्म पर भारत में हावी नहीं होता। धर्म इज द फाइनल थिंग. अब आज के धर्म की हम बात करें तो भारत का संविधान कभी अर्थशास्त्र, कभी वेद तो कभी पुराण, जो जिस्ट है वो वेदों से है। लेकिन ऐसे समय पर भी 1500 साल पहले एक कोई व्यक्ति ने कोई बात कह दी, वो किसके नाम से कही, उसको ऊपर से क्या खबर आई, उस व्यक्ति के उस 1500 साल पुरानी परिस्थितियों के अनुसार कोई बात को कहना, आज उसको इम्प्लीमेंट करवाना या उस पर प्रिवेल करना या उसके आधार पर हत्याएं कर देना या वो ही माना जाएगा, ऐसा मनवाने के लिए आतंक फैलाना, ये रूढ़िवाद का ही एक इलस्ट्रेशन है, पिछड़ेपन का इलस्ट्रेशन है। लेकिन ऐसी मान्यता करने वाले और होने वाले लोग तो हैं। इसी प्रकार अब अगर कोई ये कहे कि वो पैगंबर है और वो पैगंबर है इसलिए वो ऐसा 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 कर रहा है, जैसा वो कर रहा है वैसी ही मान्यता मिलनी चाहिए, वैसे ही उसके फॉलोवर भी तैयार हो जाते हैं। लेकिन जो अपने आप को पैगंबर कहे, दो हजार डेढ़ हजार साल पुरानी बात को इस्टेब्लिश करने की कोशिश करे और ये कहे कि नहीं भाई, पंद्रह वर्ष से कम आयु की लड़की के साथ विवाह करना ही, ये मैं पैगंबर हूं, वो कहता है वो पैगंबर है इसलिए वो ऐसा कर सकता है। US में ऐसे ही एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है जिसके, जिसकी बीस शादियां हुई, अपनी सगी बेटी से जिसने शादी की। अब US की जो एफबीआई है, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, उसके रिकॉर्ड में जो उसका एफिडेविट है, उस एफिडेविट में उसने ये कहा है कि इस व्यक्ति ने दो, वो जो कुरकुरे भारत में चलते हैं, क्रक्स, क्रक्स बनाने वाली कंपनी, वो दो क्रक्स, मतलब उसका नाम दूसरा होगा, मैं वो उसको दूसरे शब्दों में बोल रहा हूँ, क्रक्स के पैकेट दिए अपनी बेटी को, पचास डॉलर दिए और कहा कि मैं बिल्कुल पवित्र व्यक्ति हूं और पवित्र व्यक्ति अगर अपनी बेटी के साथ वो करे जो कि पुत्र प्राप्ति के लिए हो तो ऊपर वाले की ही संतान उत्पत्ति होगी, तो अभी वो वैसा बिहेव करेगा जैसा कि एक लड़का लड़की के साथ बच्चे पैदा करने के लिए करता है और ये एक पवित्र कार्य है। फिर लड़की के साथ वो रेप करे और ऐसे करके बीस लड़कियों के साथ जिनकी आयु ग्यारह से पंद्रह वर्ष की है उनके साथ वो विवाह करे और विवाह करके ये कहे कि वो पवित्र कार्य कर रहा है क्योंकि वो Prophit है, क्योंकि वो पैगंबर है। तो आप सोच सकते हैं कि आज के ज़माने में ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा सोचने वाले कैसे लोग हैं। ये बात आती है एक रिलीजियस कल्ट लीडर की। रिलीजियस कल्ट लीडर से मतलब उनका है पॉलीगामिस्ट कल्ट लीडर। अब पॉलीगामिस्ट कल्ट लीडर से मतलब है एक ऐसा मोरो समाज जो कि अधिक शादियां करने पर विश्वास करता है। वो अपने आप को इंडिजीनियस पर्सन कहते हैं और इंडिजीनियस पर्सन कहने के बाद वो ये कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ तो परंपरा है और कानूनों में उनको छूट भी दे रखी है कि वो एक से ज़्यादा विवाह कर सकते हैं।
ये मोरोन ग्रुप है, मोरोन समाज है US का जो, और ये जो लीडर है, जो ये व्यक्ति है, ये कल्ट लीडर, कल्ट, कल्ट लीडर कहते हैं करिश्माई लीडर को। ये करिश्माई लीडर है, स्मॉल पॉलीगैमिस्ट मोरोन ग्रुप का ये लीडर है। छोटा सा कोई ग्रुप होगा जिसका ये लीडर है। लेकिन इसका जो बेसिक है, जो इसको जो कहते हैं वो fundamentalist church of Jesus Christ of latter day saint, F L D S इसको कहते हैं। छियालीस वर्ष की इसकी आयु है। कुछ लड़कियों को ले जाते हुए इसको रास्ते में छोड़, इसको रोका गया, आइडेंटिटी पूछी गई तो आइडेंटिटी में वो लड़कियां नाबालिग थीं। नाबालिग लड़कियों के साथ को उसने अपनी पत्नी बता दिया, पत्नी बता दिया तो इसकी गिरफ्तारी हुई। पहले ये भाग गया, भागने के बाद इसकी गिरफ्तारी हो गई और गिरफ्तारी के बाद जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ तो उसने अपने आप को पैगंबर बताया और पैगंबर बताते हुए और बीस शादियों की चर्चा हुई और इन्वेस्टिगेशन हुआ तो कहीं उसके घर में छापे वापे मारे गए तो नौ लड़कियां पकड़ी गईं, सबने अपने आप को पत्नी बताया। अच्छा, चूंकि ये कल्ट लीडर है तो बहुत सारे लोगों ने अपनी लड़कियों का विवाह स्वयं से उसके साथ कर दिया क्योंकि उसने हिप्नोटाइज करके रखा था, करिश्मा दिखाता था। इसका नाम है बेटमैन, बैटमैन, और उसने अपने आप को प्रोक्लेम किया कि वो प्रॉफिट है। अब ये जो मोरोन ग्रुप है ये क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। पॉलीगैमिस्ट मोरोन ग्रुप क्या है? ये एक्चुअली ये जो मोरोन ग्रुप है ये परिवार पर विश्वास करता है और इसका कहना है कि परिवार को एकत्रित करके रखना है, पति पत्नी को साथ साथ रहना है, बच्चों को अच्छे संस्कार दिए जाएं, बच्चों की परवरिश की जाए, यही इसका उद्देश्य है। इनका कहना है, ये जो ग्रुप, ये जो मोरोन ग्रुप्स हैं, मोरोन जाति है, उसका कहना ये है कि वो लोग अपने परिवारों को जीसस क्रिस्ट के उपदेशों के अनुसार उनको संरक्षण करते हैं और बच्चों को पालने के लिए घर में कोई ना कोई होना चाहिए, बच्चों को अकेले नहीं छोड़ना और फैमिली को तोड़ना नहीं। क्योंकि इंग्लिश सिस्टम का जो सबसे बड़ा अवगुण है वो ये है कि बच्चे जब बड़े हो जाएं तो वो अपने अपने घर में रहने जाएं, वो अपना विवाह कर लें, मर्जी हो वहाँ जाएं, माँ बाप अलग रहेंगे, बच्चे अलग रहेंगे, माँ बाप मर जाएंगे तो सब मिलकर उसका अंतिम संस्कार कर देंगे और कभी-कभी संडे को टाइम लेकर मिलने आएंगे, यानी कि छुट्टी वाले दिन कभी-कभी मिलने आएंगे, कभी उनके चर्च में वो चले जाएंगे तो कभी उनके चर्च में वो चले जाएंगे। ये सुकरात और प्लूटो की फिलॉसफी है जो ये कहते हैं कि जो पुरुष और महिला हैं वो तो इंजॉय करने के लिए पैदा हुए हैं, उनका परवरिश से और उनका एक दूसरे के पालन से कोई मतलब नहीं, इसलिए बच्चे, इसलिए माता-पिता बच्चों को बहुत लंबे समय तक नहीं पालते और बच्चे माता-पिता को बहुत लंबे समय तक संरक्षण नहीं देते।
लेकिन हम सब जानते हैं जीसस क्राइस्ट का अपना एक वो रहा है, सत्रह वर्ष की आयु से अगर आप ओशो को पढ़ेंगे तो वो कहते थे सत्रह वर्ष की आयु से लेकर तीस वर्ष की आयु तक जो टाइम गैप है, जिस, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है क्रिश्चियनों के पास, वो भारत में रहे। भारत से उन्होंने संस्कृति सीखी और फिर वो वहाँ वापस जाकर उन्होंने उसको फैलाने की कोशिश की और यही संस्कार वो लेकर गए। तो यहाँ भारत में तो फैमिली प्रिवेल करती है, भारत में परिवार प्रिवेल करता है, भारत में रिश्तों को जितनी अहमियत दी जाती है उसमें कोई शक नहीं, और उन उतना किसी भी संसार के किसी समुदाय में नहीं दिया जाता। हम अपने बच्चों की बलि नहीं चढ़ाते, हम अपने बच्चों को संस्कार देते हैं, बच्चों के साथ जीते हैं, बच्चों के साथ मरते हैं। बच्चों को ऐसे संस्कार दिए जाते हैं कि उनके अंदर संवेदना होती है, उनके अंदर पीड़ा होती है, माँ-बाप की पीड़ा, परिवार की पीड़ा होती है। जीसस क्राइस्ट भी इन लोगों का कहना है, जो F L D S society है, इनका कहना है कि हम जीसस क्राइस्ट के जो परिवारवाद था उस परिवार को ग्रुप और उसको बढ़ाने के लिए, उसको, उसको संरक्षित रखने के लिए ऐसा करते हैं। इसके लिए अगर पति नौकरी करेगा, काम करने जाएगा तो पत्नी बच्चों के साथ रहेगी, और अगर पति पत्नी दोनों ही काम करने जाते हैं तो एक से ज़्यादा, एक से अधिक शादियां कर ली जाती हैं, वो दूसरी पत्नी घर में रहेगी। यानी कि बच्चों की परवरिश अच्छी होनी चाहिए। लेकिन जीसस क्राइस्ट यहाँ से फिलॉसफी तो ले गए होंगे, वो फिलॉसफी पूरी ये लोग अडॉप्ट नहीं कर पाए, और अडॉप्ट न करवाने का, न कर पाने का परिणाम ये है कि जो इस प्रकार के पॉलीगैमिस्ट मोरोन ग्रुप पैदा हो गए हैं, जो अपने आप को कल्ट लीडर कहते हैं, करिश्माई लीडर कहते हैं, fundamental church of Jesus Christ अपने आप को कहते हैं, ये लोग इन्होंने कितना गलत करके रखा है उसको सोचिए कि एक छियालीस वर्ष का आदमी अपने आप को पैगंबर घोषित करता है और वो साइकेटिक है। साइकेटिक वो अपने आप को पैगंबर कहता है तो लोग उसके पीछे पीछे भी घूम रहे हैं। अब उसके पीछे घूमते हैं पैगंबर, मतलब ईसा मसीह को भी पैगंबर कहा गया है। ये जो किताबिया है, किताबिया से मतलब दो प्रकार के संसार में समुदाय हैं, एक किताबिया है और एक अग्नि की पूजा करने वाले लोग हैं। ये अग्नि की पूजा करने वाले लोगों ने ही बाद में मूर्ति पूजा भी शुरू कर दी। लेकिन जो किताबियां हैं वो मूर्ति पर विश्वास नहीं करते, वो अग्नि पर विश्वास नहीं करते, वो प्रकृति पर विश्वास नहीं करते। उनका कहना है कि जिस व्यक्ति, जो, जो व्यक्ति, जो व्यक्ति यहाँ आया, ऊपर वाले, ऊपर कोई गॉड है, ऊपर कोई है, उसने भेजा है, वो ज़मीन पर उनका मैसेंजर आया है और वो मैसेंजर ये बताता है कि जिसने हमें भेजा है, जिसने उसे भेजा है, उसने ही सारी दुनिया बनाई है तुम्हारे लिए, और तुम उसका उपभोग करो, मौज करो, जाओ। ये फिलॉसफी है, बेसिक फिलॉसफी। तो इस फिलॉसफी में कई एक ऊपर वाले ने भेजे, उनमें ही जीसस क्राइस्ट भी थे। जीसस क्राइस्ट के ही फॉलोवर, उन्हीं के आगे मुसलमान भी उसी वंश परंपरा से आते हैं। लेकिन जीसस क्राइस्ट से पहले कभी यहूदी रहे होंगे या यहूदियों का अपना इब्राहिम का रहा फिलॉसफा।
तो फिर आखिर सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि मुसलमानों में और ईसाइयों में भेद क्यों है, क्यों एक दूसरे से लड़ते हैं? उसका कारण है कि ईसाइयों ने लंबे समय के बाद रूल ऑफ चर्च को ख़त्म कर दिया और पार्लियामेंट्री सिस्टम अडॉप्ट किया, डेमोक्रेसी अडॉप्ट बाद में, बहुत बाद में करी, लेकिन power in parliament, power in king, king ही सब कुछ है ऐसा कर दिया। उससे पहले लंबे समय तक, जब तक जीसस क्राइस्ट के बाद का पीरियड में या उसी समय की बात है, तो power in rule, rule of church ऐसा चलता था कि चर्च का पादरी जो कहेगा वही सत्य है, वही सब कुछ है। और उसको वो समय समय पर अलग अलग जो बड़े संत अपने आप को सेंट वो कहते हैं, सेंट भी संत भी हमारे यहाँ का ही चुराया हुआ शब्द है, तो वो अपने आप को सेंट कहते हैं, उसी में से कुछ कुछ को वो पैगंबर कहते हैं, इसलिए उनके क्रिश्चियनों में बहुत सारे पैगंबरों की चर्चा है। आप अगर मुसलमानों की बात करेंगे तो वो भी बहुत सारे पैगंबरों की बात करते हैं, एक लाख चौबीस या कुछ लोग एक लाख चौबीस हजार की बात करते हैं। चौबीस के तो नाम बताए गए हैं, लेकिन बाकी पैगंबर हुए हैं ऐसा बताया गया कि संसार जब बना था तो पैगंबर आते रहे हैं। हाँ, मुसलमानों ने ये कॉन्सेप्ट दिया कि भाई मोहम्मद के बाद कोई पैगंबर नहीं आएगा, ये उनके शब्द अंतिम शब्द हैं, लेकिन ईसाई उसको अभी भी मानते हैं कि भाई आते रहेंगे। तो ये उनके कॉन्सेप्चुअली आपस में कॉन्ट्रडिक्शन है। लेकिन फिर भी अगर ईसा अलैहिस्सलाम भी, ईसा अलैहिस्सलाम मतलब ईसाई वो जीसस को कहते हैं, वो पैगंबर थे, तो फिर उनको न मानकर उनका विरोध क्यों? तो जैसे मैंने कहा कि पार्लियामेंट ने जब पावर अपने हाथ में ले ली तो उन्होंने बाइबल को चेंज कर दिया। इस नई बाइबल को ही न्यू टेस्टामेंट कहते हैं। उन्होंने रिलीजन अलग कर दिया, यानी कि आज की जो बाइबल है उसमें रिलीजियस फंक्शन है केवल, बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस और, और, और जो रूल, रूलिंग फंक्शंस हैं, जो बिहेवियरल फंक्शंस हैं, जो सिक्योरिटी के फंक्शन, वो सब पार्लियामेंट ने अपने हाथ में ले लिए। उसी में वो मैग्ना कार्टा उन्होंने पास किया था, तो वो सारे पा-, पावर उन्होंने अपने हाथ में ले ली और रिलीजन को अलग कर दिया। ये जो रिलीजन को अलग कर दिया, ये जो नई टेस्टामेंट बनी जिसमें रिलीजन केवल उसमें रह गया कुरान, वो आ, बाइबल में, और पार्लियामेंट एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन ले गई और एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन नई कुरान से हटा दिया गया, इसको नया टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट कहते हैं। तो मुसलमानों ने कहा कि जो पैगंबर पुराना टेस्टामेंट दे गए वही फाइनल है, न्यू टेस्टामेंट को हम मानते नहीं, और पुराने टेस्टामेंट को अब मानना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि अब तो लास्ट पैगंबर मोहम्मद आ गए और मोहम्मद नई कुरान दे गए, तो अब सबको कुरान माननी है। ऐसा ही हिंदुओं के लिए भी वो कहते हैं कि भाई शिव जो हैं वो पहले पैगंबर थे और ऐसे बहुत सारे पैगंबर हिंदुस्तान में आते रहे, लेकिन आखिरी पैगंबर चूंकि मोहम्मद हैं इसलिए पुराने पैगंबरों की सब कट जाती है, नया सिस्टम सब मोहम्मद के अनुसार चलना चाहिए, ये कुरान में दिया हुआ है, ऐसा वो मानकर चलते हैं। नहीं मानोगे तो इस्लाम विरोधी हो, नहीं मानोगे तो हत्या होनी चाहिए, नहीं मानोगे तो तुम्हारा ऊपर स्वर्ग में जन्नत मिलनी चाहिए, ऐसा कॉन्सेप्ट रहता है। इसलिए ईसाई बनाम मुसलमान रहता है, ये चलता रहता है उनके बीच में।
लेकिन आज के ज़माने में भी ये पुराने पैगंबरों के, भाई अपने मन में मानिए ठीक है, लेकिन उनकी व्यवस्था को देश में प्रिवेल कर देना और उसके आधार पर आतंकवाद संसार भर में फैलाना, और ये जो नए पैगंबर अपने आप को कह रहे हैं बैट्समैन, ये नए पैगंबर तो बताओ पंद्रह पंद्रह साल की बच्चियों, चौदह चौदह, तेरह तेरह, ग्यारह ग्यारह साल की बच्चियों के साथ रेप कर रहे हैं। ये बैट्समैन बच्चियों के साथ रेप करता है, बीस बीस रखता है, पॉलीगामी ग्रुप अपने आप को बनाता है, पॉलीग्राम, पॉलीगामी के लिए लोगों को प्रोत्साहित करता है, कल्ट लीडर अपने आप को बताता है, पॉलीगामिस्ट मोरोन ग्रुप अपने आप को कहता है। US गवर्नमेंट ने इसके खिलाफ, यानी कि फेडरल जो, जो एफबीआई है, एफबीआई ने इसको गिरफ्तार किया है, इसके खिलाफ बहुत सारे मुकदमे लगाए हैं और अब अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। बीस की खबर आ चुकी है, कितनी और पत्नियां इसकी हैं, इनकी बेटी भी, आ, बे, बे, बेटी भी रेस्क्यू की जा चुकी है, जिसके साथ उसने, जिसकी आयु भी अभी पंद्रह वर्ष से कम है और जिसके साथ उसने रेप किया है। ये आज के समाज में मुझे लगता है कि संविधान ही सब कुछ होना चाहिए, संविधान से परे इस तरह के जितने वो हैं, जितने रिलीजियस ग्रुप कहते हैं कि हम संविधान नहीं मानते, हम इसको ही मानते हैं, इन सबको जेल में डालने की आवश्यकता है। अदरवाइज आतंकवाद आप खत्म नहीं कर सकते, अदरवाइज आप ये जो घिनौने कृत्य चलते रहते हैं उनको खत्म नहीं कर सकते। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।